फ़िल्म एक किराने की दुकान के दृश्य से शुरू होती है, जहाँ पिता और पुत्र शोता और ओसामू दुकान में चोरी कर रहे हैं। उनके परिवार के लिए आवश्यक किराने सामान का। शोता एक होशियार चोर है और एक जिज्ञासु बच्चा जो पढ़ना पसंद करता है। ओसामू एक निर्माण स्थल पर एक मजदूर है और वह पढ़ नहीं सकता। दुकान से चोरी करने के बाद दोनों अपने घर के रास्ते आगे बढ़ते हैं। वे ठंड में अपने घर के बाहर बैठी एक छोटी लड़की जूरी से मिलते हैं। वे उसे एक क्रॉकेट देते हैं और उसे रात के खाने के लिए घर ले आते हैं। घर में ओसामू की पत्नी नोबुयू है, एक मज़बूत और संतुलित महिला जो एक कपड़े धोने की जगह में काम करती है। हत्सु एक स्नेही और होशियार दादी है जो मदद करती है परिवार की, उसे मिलने वाले पेंशन से जो उसे मृत पूर्व पति की वजह से मिलता है। और अकी एक सुंदर युवा महिला जो एक पीप पार्लर में काम करती है, लेकिन बेहतर मानव संबंधों के लिए तरसती है। पूरा परिवार बहुत खुशी से जूरी का ध्यान रखता है। रात के खाने के बाद जैसे ही वे उसे घर छोड़ने के लिए जाते हैं, उन्हें अंदर से लड़ने की आवाज़ आती है। इसे देखते हुए नोबुयू ने जूरी को थोड़ा और ज़ोर से गले लगाया और उसे नहीं छोड़ने का फैसला लिया। अगले दिन दादी जूरी के चोटों पर मरहम लगाती है और जूरी ने शोता के साथ संबंध बनाया क्योंकि वे एक साथ दिन बताते हैं। शोता उसे दिखाता है कि कैसे चोरी की जाए। रात के खाने के दौरान अक्की इस तथ्य पर अपनी चिंता दिखाती है कि ऐसा लगता है कि परिवार ने जूरी का अपहरण कर लिया है, लेकिन नोबुयू ने इसे यह कहते हुए नकार दिया कि यह अपहरण नहीं है क्योंकि वे फिरौती की मांग नहीं कर रहे हैं। बस तभी ओसामू घायल होकर घर आता है और कहता है कि एक महीने के लिए अब वह काम नहीं कर सकता। इस बीच जूरी परिवार के साथ अपने समय का आनंद लेती है। एक मछली पकड़ने की छड़ को चुराने में ओसामू और शोता की मदद करती है, जिसके बाद ओसामू उसकी पीठ थपथपाता है और उसे शोता की बहन कहता है। लेकिन शोता को यह पसंद नहीं और वह भाग जाता है। जब ओसामू उसे मनाने के लिए जाता है तो वह शोता को पिता कहलवाने की कोशिश करता है, यह दर्शाते हुए कि वे जैविक रूप से संबंधित नहीं है। शोता असहमत है और कहता है कि वह किसी और दिन ऐसा करेगा।
पूरा परिवार एक साथ काफ़ी समय बिताता है। एक रात वे जूरी के लिए टेलीविज़न पर एक लापता व्यक्ति की रिपोर्ट देखते हैं। वे सभी पकड़े जाने से चिंतित हैं, लेकिन वे जानते हैं उसे दूर भेजने में बहुत देर हो चुकी है। वे जूरी की हेयर स्टाइल को बदलते हैं और उसे नया नाम देते हैं, लिन। नोबुयु उसकी माँ की तरह काम करती है और उसे खरीदारी कराती है। वे दोनों भावनात्मक रूप से बंधते हैं, जैसे वे स्नान करते समय अपने निशानों के बारे में बात करते हैं। नोबुयु ने अपनी पुरानी पोशाक को भी जला दिया, अपनी माँ के दुर्व्यवहार की निशानी। वह उसे गले लगाती है और सिखाती है कि कैसे दुर्व्यवहार प्यार का संकेत नहीं है। लिन और शोता अब भाई बहन के रूप में एक साथ खेलते हैं। वह एक दुकान से उससे चोरी कराता है, लेकिन वे पकड़े जाते हैं। हालाँकि दुकानदार उसे अतिरिक्त कैंडी देता है और उससे कहता है कि वह अपनी छोटी बहन से बुरा काम ना कराए। यह घटना शोता के विचारों को आने वाले दिनों में चोरी की नैतिकता के बारे में सोचने पर मजबूर करती है। इस बीच नोबुयु को नौकरी से भी निकाल दिया जाता है। हत्सु नियमित रूप से अपने मृत पूर्व पति के बेटे के घर भी जाती है। हालाँकि उसके सौतेले बेटे और उसकी पत्नी को इस तथ्य की जानकारी नहीं है कि उनकी सबसे बड़ी बेटी अकी दादी के साथ रहती है। उसका सौतेला बेटा इसके बावजूद हर बार उनके आने पर उनको पैसे देता है। उसकी माँ ने जो कुछ भी किया उसके मुआवजे के तौर पर। परिवार ने समुद्र तट पर विश्राम की योजना बनाई। वे सभी वहाँ मज़े करते हैं। ये पाँच व्यक्ति जो किसी भी रक्त संबंध से बंधे नहीं हैं, एक परिवार की तरह दिखते हैं जब वे हँसते हैं और एक साथ खेलते हैं। दादी उन्हें देखती है और परिवार होने से संतुष्ट महसूस करती है। अगले दिन वे सब जागते हैं और देखते हैं कि दादी का नींद में निधन हो गया है। अकी को बहुत दुख महसूस होता है। नोबुयु और ओसामू को पता चलता है कि उनके पास अंतिम संस्कार या दाह संस्कार के लिए पैसे नहीं हैं, इसीलिए वे उसे घर के नीचे दफना देते हैं। नोबुयु दादी के नाम पर पेंशन लेना जारी रखती है। वे उनका छिपा हुआ धन भी ढूंढ लेते हैं। शोता को चीज़ों पर संदेह होता रहता है।
जब ओसामू एक कार में घुसने की कोशिश करता है तो शोता उसकी मदद करने से इनकार करता है, क्योंकि कार किसी और की है और चला जाता है। एक दिन चोरी करते समय जैसे ही शोता लिन को एक पैकेट उठाते हुए देखता है, वह एक तमाशा बनाता है और दुकान से बाहर संतरे लेकर दौड़ता है। गार्ड उसके पीछे जाता है, लेकिन वह एक पुल से कूद जाता है और उसके पैर में चोट लगती है। अस्पताल में जब पुलिस नोबुयु और ओसामू से शोता के माता पिता के रूप में पूछताछ करने की कोशिश करती है, वे बहाना बनाते हैं और चले जाते हैं। लेकिन जैसे जैसे वे भाग रहे हैं, वे पकड़े जाते हैं। जासूस मामले को अपने हाथ में लेते हैं और लापता दादी के बारे में सवाल पूछते हैं। लिन कहती है कि समुद्र तट पर केवल पाँच लोग थे, परिवार के प्रति अपनी निष्ठा का संकेत देते हुए। शोता भी पहली बार सही तरीके से प्रतिक्रिया नहीं देता, लेकिन जब वे उसे बताते हैं कि परिवार उसके बिना भाग रहा था तो वह ढीला पड़ जाता है। वे अकी को बताते हैं कि ओसामू और नोबुयु उनके असली नाम नहीं है और नोबुयु ने अपने पूर्व पति को मार डाला और दफन कर दिया, जिस पर अदालत ने आत्मरक्षा के रूप में फैसला सुनाया और ये कि दादी उसके माता पिता से मासिक पैसे लेती थी। जल्द ही पुलिस को घर पर दादी के शरीर का पता चल जाता है। नोबुयु ने माना कि उसने यह सब अकेले किया। नतीजतन उसे लाश ठिकाने लगाने के जुर्म में भारी सजा मिलती है। अभी भी अविश्वास में अक्की एक आखिरी बार घर जाती है। शोता अन्य बच्चों के साथ लड़कों की सुविधा में रहने के लिए सहमत है। लिन, अब जूरी फिर से को उसके जैविक माता पिता के साथ रहने के लिए भेजा जाता है। ओसामू को रहने के लिए एक छोटा सा घर दिया जाता है। इसके तुरंत बाद शोता ओसामू से मिलने जाता है और वे मछली पकड़ने जाते हैं। वे जेल में नोबुयु से भी मिलने जाते हैं। वह शोता को एक सही स्थान बताती है जहाँ से उसे उठाया गया था, ताकि वह चाहे तो अपने असली माता पिता से मिल सके। शोता अपने बाकी दिन खाने का आनंद लेता है और अपने पिता के साथ सोता है, पुराने दिनों की तरह। अगले दिन ओसामू शोता को बस स्टैंड पर छोड़ देता है।
वह फिर बस के पीछे भागता है श्रोता का नाम लेकर। श्रोता अपनी खिड़की से वापस देखता है और उसे पिता कहता है। लेकिन वह उसे सुनने के लिए बहुत दूर है। फ़िल्म के अंत में जूरी सड़क की ओर देखकर बैठी है, ठीक शुरुआत की तरह, सिवाय इस बार कोई उसे बचाने नहीं आ रहा है। एक सवाल शॉपलिफ्टर मजबूती से पूछता है कि ऐसा क्या है जो परिवार बनाता है और क्या आप अपने परिवार का चयन कर सकते हैं? जब आपका जैविक परिवार आपको एक निर्वासित की तरह मानता है। सांस्कृतिक सीख। कुछ पारंपरिक संस्कृतियों में बच्चों को नमक चटाया जाता है ताकि वे बिस्तर गीला ना करें। सांस्कृतिक सीख। जापान में मृतकों को पूजा स्थल के बगल में रखा जाता है, क्योंकि उन्हें पवित्र माना जाता है।